Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी बनने वाला Sahjan Aloo ki Sabji बनाने का बहुत ही आसान तरीका, जिसे अगर आप एक बार बना के खा लेंगे तो आप इसी तरीके से बार बार Sahjan Aloo ki Sabji को बना के खाना पसंद करेंगे। तो आप इस तरीके से एक बार Sahjan Aloo ki Sabji घर पे जरूर ट्राई करके देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Sahjan Aloo ki Sabji बनाने के लिए हम सबसे पहले गैस ऑन करेंगे और एक कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। देखिए कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज कर सकते हैं और ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें। देखिए ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा राई और सूखी लाल मिर्च का फोरन ऐड करेंगे और इसे हम हल्का सा फ्राई होने देंगे। देखिए हल्के से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और हम प्याज को मीडियम फ्लेम में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक हम इसके लिए मसाला बना के रेडी करते हैं। तो मसाला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा चम्मच पीला सरसों, दो मीडियम साइज का कटा हुआ टमाटर, चार सूखी लाल मिर्च, एक इंच कटा हुआ अदरक, एक बड़ा लहसुन पूरा छील के लिया है। अब हम एक मिक्सर के जार में इन सभी चीज़ों को ऐड कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका हम फाइन सा पेस्ट बना के रेडी कर लेंगे। देखिए मैंने इस तरीके से इसका पेस्ट बना के रेडी कर लिया है और इधर प्याज भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम कटा हुआ सहजन और आलू को ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने हाफ के जी सहजन को छील के काट के अच्छे से वॉश कर लिया है और मैंने तीन मीडियम साइज के आलू को भी छील के काट के अच्छे से धो लिया है। अब हम इसी टाइम में इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम सहजन आलू को कवर करके मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए सहजन और आलू अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम हमने जो मसाला बना के रखा था उसे इसमें ऐड करेंगे। अब इसमें हम सूखे मसाले भी ऐड करेंगे। एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम मसाला को मीडियम फ्लेम में कवर करके अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि मसाला से ऑयल सेपरेट ना होने लगे।
देखिए मसाला से ऑयल सेपरेट होने लग गया है, यानी कि हमारा जो मसाला वो अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है। आप चाहें तो यहाँ पे पानी की क्वांटिटी अपने हिसाब से भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जैसा ग्रेवी खाने का मन हो आप उस अकॉर्डिंग इसमें पानी डालें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम कवर करके मीडियम फ्लेम में आठ से दस मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे कि हमारा जो सहजन है वो अच्छे से पक जाएगा। देखिए इसे पकते हुए आठ से दस मिनट हो चुका है। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी सहजन और आलू की सब्जी बनके रेडी है। अब इसमें हम लास्ट में कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और यहाँ पे हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी सहजन और आलू की सब्जी बनकर रेडी है। अब इसे आप गर्मा-गर्म सर्व कर सकते हैं। अब मैं आपको गर्मा-गर्म सहजन और आलू की सब्जी को सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया सहजन और आलू की सब्जी बनके रेडी हुआ है और आपने देखा कि इसे बनाना कितना आसान है और यकीन मानिए खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अब इसे आप गर्मा-गर्म रोटी, चावल, पराठा किसी साथ भी सर्व कर सकते हैं। खासकर इस सब्जी को आप राइस के साथ खाएं, राइस के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मेरे आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye. Thank you for watching.